Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्टी वन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका थर्टी वन है। इससे पहले हमने एक से लेकर थर्टी तक जितने भी आपके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन हैं उनको हमने सबको सबको एक एक करके डिस्कस कर लिया है। अगर आपने नहीं देखे तो पहले उनको देखिए, ठीक है, उसके बाद आप इनको आसानी से समझ सकते हैं, ठीक है। और सबसे पहले आपको लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन पढ़ने होंगे, ठीक है। लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन अगर आप पढ़ लेंगे तो ये शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन आपको आसानी से समझ में आ जाएंगे, ठीक है। और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करते हैं, साथ ही पास में लगे बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि सभी प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता है, ठीक। और किसी भी वीडियो का यानी कि कोई भी लेक्चर जो हम लगाते हैं शूट करके, उसका किसी का भी अगर आपको पीडीएफ फॉर्म चाहिए, ठीक है, तो उसका उसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, जहां से जाकर आप उसका पीडीएफ फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी तैयारी अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है। तो आज का क्वेश्चन है, कह रहा है लैक्टिक अम्ल की संरचना लिखिए, ठीक है। लैक्टिक अम्ल की संरचना आपको लिखनी है। कह रहा है write the structure of lactic acid. तो लैक्टिक एसिड की संरचना हमें लिखनी है। तो लैक्टिक एसिड का सबसे पहले हम बात करेंगे उसका फार्मूला किस तरह का होता है, ठीक है, जो कि आपको ध्यान रखना है। <clears throat> इससे पहले हमने पढ़ा था तो लैक्टिक अम्ल का सूत्र आपको यहाँ पर दे रखा है C three H six O three. क्या है? C three H six O three. ये आपका क्या है? आणविक सूत्र है C three H six O three, ठीक है। तो इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से होता है आपका। एक तो इस पर C double O H group लगा होता है, दूसरा इस पर आपका एक अल्कोहल ग्रुप लगा होता है, एक आपका इस पर क्या लगा होता है, मेथिल लगा होता है, एक क्या लगा होता है इस पर हाइड्रोजन लगा होता है, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, ये आपका हो गया लैक्टिक एसिड, ठीक है। तीन कार्बन है आपके, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, हाइड्रोजन कितने, सिक्स, तीन चार पाँच छः हाइड्रोजन हो गए, ऑक्सीजन कितने, तीन, तो एक और दो तीन। ये आपका क्या हो गया, लैक्टिक अम्ल का स्ट्रक्चर हो गया, ठीक है। तो इसकी हमें संरचना लिखनी है। तो सबसे पहले कह रहा है आणविक सूत्र आपका क्या है, C three H six O three, ठीक है, जो कि आपका यहाँ पर दिखाई दे रहा है। दूसरा कह रहा कह रहा ओ एच समूह, इसका जो ओ एच ग्रुप लगा रहता है, ये वाला ओ एच ग्रुप, कह रहा है C H three C double O H से मोनो एसिटाइल व्युत्पन्न देता है। क्या देता है आपका? मोनो एसिटाइल व्युत्पन्न देता है, ठीक है। क्या देगा आपका? मोनो एसिटाइल व्युत्पन्न आपका जो है ये देगा, कौन? ओ एच समूह, ठीक है, किसका? आपका लैक्टिक एसिड का। दूसरा अगर हम बात करें तो कहना सी डबल ओ एच समूह, इसका जो सी डबल ओ एच समूह लगा रहता है, सी डबल ओ एच, ठीक है, ये क्या करता है सी डबल ओ एच समूह, कह रहा है अल्कोहल व H two S O four के साथ में, किसके साथ में? अल्कोहल और H two S O four के साथ में क्या बनाता है आपका? मोनो एस्टर बनाता है, ठीक है, आर ओ ओ आर, ठीक है। एस्टर क्या होता है आपका? आर डबल ओ आर। अब देखो इसको किसके साथ ट्रीट करना है आपको, अल्कोहल ले लो कोई, ठीक है, क्या है आपका आर ओ एच, ठीक है, इधर कोई भी आपका यहाँ पर लगा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं इसकी बात करूँ।
ठीक है, ये ले लिया मैंने क्या, C double O H plus एक क्या ले लिया, एल्कोहल ले लिया, ठीक है, इसको आर डैश मान लो, और ये क्या आपका ओ एच, ठीक। अब ये क्या करेगा, ये क्या बनाता है, ये एल्कोहल या H two S O four के साथ में क्या बनाता है, मोनोएस्टर बनाता है, ठीक है। तो मोनोएस्टर यहाँ से क्या निकल जाएगा आपका, एक हाइड्रोजन और एक ओ एच, ठीक है, यानी कि आपका एच ओ एच, यानी कि जल आपका यहाँ से निकल जाएगा, ठीक है, एच टू निकल जाएगा। अब देखो यहाँ पर क्या बचा, यहाँ से हाइड्रोजन निकलेगा तो इस पर कैसा आ जाएगा आपका माइनस का चार्ज, ठीक है, और यहाँ पर आपका क्या आ जाएगा, ये इससे जाके जुड़ जाएगा, ठीक, इससे जाके जुड़ जाएगा, तो क्या बन जाएगा आपका R C C double bond O और सिंगल बॉन्ड आपका क्या हो जाएगा ओ आर, क्या बन जाएगा, कुछ इस तरह से बन जाएगा, ठीक है, जिसे हम कहते हैं एस्टर। ये आपका क्या बन गया, एस्टर का निर्माण हो गया, ठीक है। कब सी डबल ओ एच समूह जब एल्कोहल व H two S O four के साथ में रिएक्शन करता है तो क्या बनाता है आपका, मोनोएस्टर बनाता है, ठीक है। इसके बाद प्रोपियोनियो प्रोपियोनिक एसिड, क्या है, प्रोपियोनिक एसिड का व्युत्पन्न, जो आपका प्रोपियोनिक एसिड होता है, ठीक है, इसको हम कहते हैं सी एच थ्री और C H two C double O H, sorry C H three C H two और सी डबल ओ एच, ठीक है। एच आई के साथ में, किसके साथ में, एच आई के साथ में प्रोपियो प्रोपियोनिक अम्ल का व्युत्पन्न। तो ये क्या करता है, एच आई के साथ में आपका जो प्रोपियोनिक अम्ल है वो क्या देता है, सी एच थ्री ओ एच और सी डबल ओ एच बनाता है। क्या बनाता है, सी एच थ्री ओ एच और सी डबल ओ एच बनाता है। किसके साथ में, आपका एच आई के साथ में। क्या बना लेगा ये, सी एच थ्री ओ एच और आपका बना लेगा सी डबल ओ एच, ठीक है, प्रोपियोनिक एसिड। तो ये तो हो गया इसके जो भी फंक्शनल ग्रुप लगे हुए थे उनकी बात। अब देखो संभावित संरचना, क्या संभावित सूत्र, ठीक है, किसका, लैक्टिक एसिड का आपका संभावित सूत्र, ठीक है। तो इसका संभावित सूत्र क्या मान लिया हमने, मान लिया सी एच थ्री और सी एच ओ एच, क्या है, C H three C H O H C double O H, इसको क्या मान लिया, एक तो ये मान लिया, ठीक है। अब देखो ये अल्फा हाइड्रोक्सी है, ये आपका जो फंक्शनल ग्रुप लगा हुआ है सी डबल ओ एच, इसके पास वाला कार्बन, ठीक है, ये वाला कार्बन, इसके पास वाले कार्बन को क्या कहते हैं हम, अल्फा कार्बन, और उससे लगे हुए कार्बन को कहते हैं बीटा कार्बन, ठीक है। फिर और दूर जाओगे इस और कार्बन लगा होगा तो क्या कहेंगे गामा, फिर और कार्बन होगा उससे हम क्या कहेंगे डेल, ठीक है। ऐसे ये क्रम बढ़ता रहता है। तो ये आपका सी डबल ओ एच क्या है, आपका एक फंक्शनल ग्रुप है, क्या है, फंक्शनल ग्रुप है। इसके पास वाला जो कार्बन है ये जिससे लगा हुआ ओ एच है, तो इसी को हमने क्या कह दिया, अल्फा कार्बन, ठीक है। तो अल्फा कार्बन से ओ एच लगा हुआ है, ओ एच को हम कहते हैं हाइड्रोक्सी, तो क्या हो जाएगा अल्फा हाइड्रोक्सी अम्ल, क्या हो जाएगा आपका अल्फा हाइड्रोक्सी अम्ल यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। दूसरे अगर हम दूसरा जिनने संभावित सूत्र माना है इसकी अगर हम बात करें तो यहाँ लिखा है C H two C H two C double O H, ठीक है। अब ये सी एच टू लगा है, इससे आपका ओ एच ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है। अब ये आपका क्या है, फंक्शनल ग्रुप, क्या है आपका ये फंक्शनल ग्रुप। इस वाले ग्रुप, इस वाले से पास वाला जो कार्बन होता है उसे हम कहते हैं अल्फा, उसके पास वाले कार्बन को कहते हैं बीटा, ठीक है। तो ये क्या है, अब ये देखो OH ग्रुप कहाँ लगा हुआ है आपका, बीटा पोजीशन पे, कहाँ लगा हुआ है, बीटा पोजीशन पे, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपका बीटा हाइड्रोक्सी एसिड, क्या हो जाएगा, बीटा हाइड्रोक्सी एसिड। तो ये दो संभावित सूत्र हैं, इनमें से कोई भी आपका एक लैक्टिक एसिड हो सकता है, ठीक है। अब देखो कौन सा होगा, ये आपका एक अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड है, दूसरा आपका क्या है, बीटा हाइड्रोक्सी एसिड एसिड, ठीक है। तो अल्फा हाइड्रोक्सी और बीटा हाइड्रोक्सी एसिड आपको दे रखे हैं, ठीक। अब देखो संश्लेषण, ठीक है, क्या संश्लेषण या सिंथेसिस, किसका, लैक्टिक एसिड का संश्लेषण या सिंथेसिस, ठीक है। कह रहा है अंत में इस सूत्र एक, यानी कि जो सबसे ऊपर आपको दे रखा था, ठीक है, सबसे ऊपर आपको दे रखा था, क्या दे रखा था, C three H six O three, कुछ इस तरह से दे रखा था, ठीक है, सबसे ऊपर। तो कह रहा है सूत्र एक की पुष्टि संश्लेषण से की जाती है। संश्लेषण मतलब उसका हमें सिंथेसिस करना है, उसका निर्माण करना है कि क्या ये है या नहीं है, कौन सा है। अब देखो सिंथेसिस करने के लिए हमने क्या करा, एक हमने क्या ले लिया, कार्बन ले लिया, क्या ले लिया, कार्बन प्लस हाइड्रोजन, ठीक है। इन दोनों की रिएक्शन करा दो तो क्या बन जाएगा आपका एसिटिलीन, क्या बन जाएगा, acetylene, carbon hydrogen carbon triple bond, ये ये आपका बन गया एसिटिलीन, क्या बन गया, एसिटिलीन। अब देखो जब एसिटिलीन की रिएक्शन H2SO4 के साथ में आप करवा दोगे, H2SO4, ठीक है, वो भी किसकी उपस्थिति में, HgSO4 की उपस्थिति में, ठीक है। जब ये H2SO4 की उपस्थिति में रिएक्शन करवा देते हैं तो क्या बन जाएगा, यहाँ से, यहाँ से आपका बन जाएगा C H three C double O H, ठीक है, एक अल्कोहल बन जाएगा, ठीक है, ओ sorry aldehyde, C H three C H O बन जाएगा आपका। देखो यहाँ से एक बॉन्ड ये टूट जाएगा, एक बॉन्ड ये, दो बॉन्ड आपके टूट जाएंगे और यहाँ से दो हाइड्रोजन आके यहाँ पे लग जाएंगे आपके, ठीक है, एक एक करके, और यहाँ पर क्या लग जाएगा आपका, O लग जाएगा, ठीक है, ऑक्सीजन। तो क्या बन जाएगा आपका सी एच थ्री बन जाएगा और सी एच ओ, ये बन जाएगा आपका यहाँ से, ठीक है। ये दो बॉन्ड टूट जाएंगे आपके, दो हाइड्रोजन आपके यहाँ पे लग जाएंगे, तो क्या हो जाएगा सी एच थ्री हो जाएगा, और यहाँ पर क्या आ जाएगा ऑक्सीजन आके यहाँ पर लग जाएगा, जो कि C H O, C H O बना लेगा। अब देखो ये बन गया, इसकी रिएक्शन हमें कैसे करनी है, एच सी एन से, ठीक है। एच सी एन से जब आप इसकी रिएक्शन कर दोगे यहाँ पर, तो एच सी एन से रिएक्शन करने के बाद क्या हो जाएगा, यहाँ यहाँ जो है ऑक्सीजन लगा हुआ है, यानी कि इस वाले कार्बन पे आपका क्या आ जाएगा, OH लगा, लेकिन इसी कार्बन से आपका सी एन एक और जुड़ जाएगा, ठीक है, इस वाले कार्बन से आपका सी एन एक और जुड़ जाएगा और ये OH आपका नीचे खिसक जाएगा और एच सी एन आपका ज्यों का त्यों लग जाएगा। तो क्या बन जाएगा आपका C H three single bond C H लगा हुआ है, इसको ओ एच आपका यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। ये ओ एच, ठीक है, ये ओ एच आपका यहाँ आ गया और ये एच सी एन ज्यों का त्यों लग गया, ठीक है, एच सी एन, ठीक। अब सी एन को क्या कर दिया, ब्रैकेट में बंद कर दिया, ठीक है। ये हो गया आपका C H three C H O H C N, ये क्या है आपका सी एन है, ठीक है। अब देखो इसके बाद ये है सी एच थ्री है आपका लगा हुआ और ये सी एच लगा हुआ है, ब्रैकेट में क्या है आपका सी एन लगा हुआ है और यहाँ पे क्या लगा हुआ है आपका ओ एच। इसके बाद में क्या करना है आपका एच ओ एच के साथ में इसके रिएक्शन कर देना है, ठीक है, जल के साथ में। और इसके कितने मॉलिक्यूल होंगे आपके, दो मॉलिक्यूल हो जाएंगे, ठीक है, यानी कि टू एच टू ओ। जब इसकी रिएक्शन आप इसके साथ में करोगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये जो सी एन लगा हुआ है ये सी एन क्या बना लेगा आपका, यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, एक एक लगा दो ओ एच और एच से, और दूसरा आपको क्या करना है एच ओ एच, तो यहाँ से आपका एन एच थ्री बाहर निकल जाएगा। क्या निकल जाएगा, एन एच थ्री आपका यहाँ से बाहर निकल जाएगा, ठीक है। और क्या बच जाएगा, C H three C H C H O H और आपका सी, ये सी ओ ओ एच क्या बन जाएगा, C H three C H O H और आपका सी ओ ओ एच। ये आपका कुछ इस तरह से बन जाएगा, जिसे हम कहते हैं लैक्टिक एसिड। क्या कहते हैं, लैक्टिक एसिड, ठीक है। तो ये आपका बन गया। देखो यहाँ से एच ओ एच से रिएक्शन कर दो, इसके दो मॉलिक्यूल लेने, कितने लेने, दो। जब दो मॉलिक्यूल लोगे तो यहाँ से सी एन से, किससे, ये जो सी एन लगा हुआ है यहाँ से आपका क्या हो जाएगा, एन एच थ्री बाहर निकल जाएगा, ठीक है। इसको लिख दो एच ओ एच और इसको क्या करना है ओ, और इसके दोनों हाइड्रोजन नाइट्रोजन के साथ में लगा दो, ठीक है। तो ये वाला कहाँ चला जाएगा, ये जुड़ जाएगा आपका इस वाले कार्बन से और ये एन एच थ्री बन के बाहर निकल जाएगा, ठीक है, एन एच थ्री बाहर निकल जाएगा। तो ये आपका बन गया सी एच थ्री और सी एच ओ एच और आपका सी डबल ओ एच, ठीक। इसी को हम कहते हैं लैक्टिक एसिड। सी एच एक हाइड्रोजन लगा हुआ है इससे, एक C double O H group लगा हुआ है आपका, एक क्या लगा हुआ ओ एच ग्रुप लगा हुआ है, एक आपका मिथिल लगा हुआ है, एक आपका क्या लगा हुआ है हाइड्रोजन। तो ये हो गया आपका लैक्टिक एसिड और इसकी संरचना, ठीक है। I hope कि आपको इसका संश्लेषण और इसकी जो जो भी प्रक्रियाएं थी वो समझ में आई होंगी, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, ठीक है। Thank you.